हेलो व्यूअर्स, simple foods में आपको स्वागत है। आज हम simple foods में गर्मियों के लिए स्पेशल banana milkshake कैसा बनाते हैं देखेंगे। बनाना बहुत आसान है, बहुत ही हेल्दी है, आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगी। आप भी परफेक्ट से रेसिपी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सके। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। एक पैन ले लेंगे, इसमें दो कप जितना गाढ़ा दूध ऐड कर लेंगे। दूध को और थोड़ा गाढ़ा बनाने के लिए दो टेबलस्पून milk पाउडर में और थोड़ा सा दूध ऐड करके अच्छे से मिक्स करके दूध को ऐड कर लेंगे।
आपके पास milk पाउडर नहीं होगा तो तीन कप जितना दूध ले लीजिए। दूध को अच्छा सा पकाते हुए दो कप जितना दूध होने तक पकाना है। अभी milk पाउडर के दूध को ऐड करने के बाद गैस को ऑन कर देंगे। बीच बीच में चलाते हुए दूध को पकाएँगे। milk पाउडर डालने से दूध नीचे जल जाएगा, इसलिए इस बात की ध्यान रख लीजिए। बीच बीच में चलाते हुए हाई फ्लेम पर रख के एक उबाल आने तक दूध को पकाएँगे। अभी दूध में एक उबाल आ गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। अभी दूध में 10 से 12 काजू ऐड कर लेंगे। ये दूध में डालने से काजू अच्छे से भीग जाएँगे, दूध में ही ग्राइंड करने में आसानी होगी। दूध थोड़ा ठंडा होने के बाद फ्रिज में रख देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए। आपको जल्दी होगा तो डीप फ्रिज में 30 मिनट के लिए रख के निकाल दीजिए। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करके तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। दूध अच्छे से ठंडा हो गया है। नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। एक मिक्सर जार ले लेंगे, उसमें दो अच्छे से पके हुए केले ले लेंगे। केले अच्छा सा पके हुए ही ले लीजिए, कच्चे केले से टेस्ट नहीं आएगा। केले का छिलका निकाल के तोड़ के डाल देंगे मिक्सर जार में और हम दूध में डाल के रखे हुए ये काजू को सारे निकाल के डाल लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे पंद्रह से बीस काजू। काजू को भिगो के रख के इसका छिलका निकाल के डाल लेंगे। डेढ़ से दो टेबलस्पून चीनी ऐड कर लेंगे। मीठे के हिसाब से चीनी कम ज़्यादा करके एडजस्ट कर सकते हैं।
और ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जितनी इलायची पाउडर। इलायची को भी डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। इलायची के जो दाने रहते हैं सही से ग्राइंड नहीं होगी, इसलिए मैं यहाँ पे इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, स्मूथ सा जैसा पेस्ट बनाना है, देखो इसी तरह। अब ऐड कर देंगे अच्छे से ठंडा करके रखे हुए दूध ऐड कर देंगे। दूध ऐड करने के बाद दोबारा से ग्राइंड करके ये milkshake को निकाल लेंगे। ये सारी मलाई को भी निकाल के डाल देंगे, पैन के लगे हुई मलाई को ऐड करने के बाद ये अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। देखो अभी अच्छे से ग्राइंड होने के बाद एक बाउल में निकाल लेंगे ये milkshake को।
ये milkshake को और थोड़ा स्पेशल बनाने के लिए इसमें हम सब्ज़े के बीन्स ऐड कर देंगे। एक टीस्पून जितना सब्ज़े के बीन्स लेके इसमें थोड़ा सा पानी डाल के दो घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। अभी सब्ज़े के बीन्स ऐड कर लेंगे भिगो के रखे हुए।
और थोड़े से कटे हुए पिस्ता, बादाम और चाहे तो काजू भी ऐड कर सकते हैं। अभी अच्छे से मिक्स होने तक मिक्स कर देंगे। बिना चीनी के भी milkshake को बना सकते हैं। अब चीनी के बदले में इसमें शहद का भी ऐड कर सकते हैं। अब लास्ट में थोड़े से कटे हुए केले के पीसेस ऐड कर लेंगे, हल्का सा मिक्स कर देंगे। बनके तैयार हो गया है मज़ेदार banana स्पेशल milkshake.
अभी banana milkshake को सर्विंग ग्लास में सर्व कर लेंगे। एक सर्विंग ग्लास लेके उसमें थोड़ा सा हम भिगो के रखे हुए इस सब्जे के बीन्स ऐड कर देंगे और milkshake को ऐड कर लेंगे। और चाहे तो आइस क्यूब्स भी ऐड कर ले सकते हैं। अभी milkshake ऐड कर लेंगे, ऊपर से गार्निश कर देंगे और थोड़े से सब्जे के बीन्स और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ पिस्ता और बादाम से। देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है ये स्पेशल milkshake बनाना। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। आपके बच्चे केले नहीं खाते होंगे तो आप भी इसी तरह का milkshake बना के दीजिए। एक बार पिएंगे तो बच्चे बार-बार ये milkshake को पूछेंगे। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर बना के आपको कैसे लगी कि रेसिपी मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी recipes के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.